बुलन शहर की कोटवाली सियाना पुलिस के हाथ बड़ी कामियाभी लगी है पुलिस को सकुषल बरामत करते हुए आरोपे को गिरफ्तार करने में कामियाभी हासिल की है जानकारे के नुसार बुलन शहर के स्याना कोत वाली शेत्र से काफी दिन पहले एक बच्चा गायब हुआ था जिसकी परिजनों ने गुमशुदा की रिपोर्ट स्याना पुलिस में दर्ज करवाई थी रिपोर्ट दर्ज होने के बाद पुलिस लगातार बच्चे की तलाश कर रही थी इसी को देखते हुए कल रात सीओ मनीश कुमार यादव के नितितु में चैकिंग अभियान लगाया गया था मुखबीर से सूचना मिली थी कि बच्चे का अपहरन करने वाला युवक किसी बड़ी घटना को अंजाम देले के लिए लिए लिखना है जिस पर पुलिस ने तुरंत कारेवाही करते हुए गड़ बुलन शहर हाइवे पर युवक सुनील को गिरफतार कर लिया पुलिस ने उसके पास एक तमंचा 315 बोर का वदो जिंदा कार्थूस बरामत किये है अपहरन करता सुनील कुमार ने ताव की लड़की से करीब पाच वर्ष पुर्व प्रेम विवाहा किया था लेकिन उसकी पत्नी उसे छोड़कर किसी और युवक के साथ चली गई थी जिसके कारण वह पत्नी के परिजनों पर उसे वापस लाने का दवाव बना रहा था जिसके चलते उसने अपने साले के लड़के मनीश गाव चांदपूर पूठी से अपहरन कर लिया था जिसके बाद वह लगातार मनीश के परिजनों को हत्या करने की धमकी दे रहा था जिस पर पुलिस ने मामले को गंभीरता से लेते हुए आरोपी को गिरफतार कर बच्चे को सकुषल बरामत कर परिजनों को सोब दिया है देखे बुलंज शहर से जिला समधाता मुकेश कुमार की रिपोर्ट दे रहा था कि बच्चे को मार दूँगा उसका कारण ये था कि जो अव्यूक्त था उसकी साधी इस बच्चे के घर हुई थी और उसकी पत्नी उसे छोड़के चली गई थी उसके पास से एक तमंचा मिला है और 364 IPC का अभियोग पंजी करत करके अभियोगत को जिल पिजा जा रहा है JBD Banquets लाए है Incredible Marriage Palace, Raj Gharana And the finest banquet hall, Jyoti Garden World-class catering, centrally air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightning A perfect venue for wedding, launching and parties Raj Gharana and Jyoti Garden, a JBD Banquets Enterprise ऐसे ही लेटेश कोबरे पाने के लिए बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद